अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार और बेहतरीन सी सैंडविच की रेसिपी। ये sandwiches बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बन के तैयार होती हैं और आप इसे सिर्फ़ और सिर्फ पाँच से दस मिनट में तैयार कर सकते हैं और ये रेसिपी बिल्कुल भी मिस करने वाली नहीं है। तो चलिए रेसिपी करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हमने बोल में शामिल करनी है प्याज। तो यहाँ पे एक मैंने छोटे साइज़ की प्याज लिए थे जिनको मैंने इस तरह से चॉप किया था और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे टोमेटोज़ और ये भी मैंने छोटे साइज़ के यूज़ किए थे और इसे भी हम शामिल कर देंगे। नेक्स्ट हमने डालना है इसमें कैप्सिकम। शिमला मिर्च को भी मैंने इस तरह से छोटी पीसेस में कट किए थे तो ये भी मैंने डाल दिया इसमें। और नेक्स्ट इसमें जाएगी हरा धनिया और इसे आपने बारीक चॉप करके डालनी है। नेक्स्ट इसमें जाएगी टोमेटो केचप, बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है, तो तकरीबन ये टू टीस्पून मैंने डाला है। और अब इसमें हमने शामिल करना है चिली फ्लेक्स, ये तकरीबन है वन टीस्पून। सॉल्ट डालेंगे वन फोर टीस्पून से थोड़ा कम। तो इन सारी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें तो ये मज़ेदार सी हमारी फिलिंग तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे आप वेजीज़ में जैसे कैरेट्स भी यूज़ कर सकते हैं या फिर क्यूकम्बर भी यूज़ कर ले तो वो भी अच्छी लगती है। तो ये यहाँ पे मिक्स हो चुकी है। चले नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे मैंने वाइट ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं, आप चाहे तो यहाँ पे ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं, तो जो भी मर्ज़ी हो आप वो यूज़ कर लें। अब इसमें हमने फिलिंग डालनी है जो कि हमने तैयार किया था। तो ये प्याज टमाटर वाली जो फिलिंग है वो अपनी अच्छी तरह से स्प्रेड करनी है और इस तरह से आप प्रेस कर दें स्पून से। तो एक साइड ब्रेड के हमने ये लगा देनी है और दूसरी ब्रेड से हम इसे कवर कर देंगे। तो देखिए इस तरह से, तो बहुत ही आसानी के साथ ये sandwiches तैयार होती है। तो यहाँ पे आप टोटल फोर टू फाइव sandwiches तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन बनाए थे, तो चले इनको कर लेते हैं जल्द से टोस्ट। तो यहाँ पे पैन में आपने डालनी है घी या बटर। मैं यहाँ पे घी का यूज़ कर रही हूँ, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आती है। तो इसे डालने के बाद फ्लेम आप यहाँ पे बिल्कुल लो कर दें और इसके बाद ऊपर वाली साइड में और हमने घी लगानी है और इसे आप फ्लिप कर दें। तो देखिए कितनी अच्छी सी कलर आ चुकी है इसमें और बहुत ही अच्छे से ये क्रिस्प भी हो गई है। तो ये तो टोस्ट हो चुकी है, तो चले इनको निकाल लेते हैं। तो बाकी के भी आप इस तरह से कर लें। तो पैन में डालेंगे थोड़ा सा घी, या तो घी डालें या फिर बटर डालें, दोनों से ही बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। तो जो आप प्रेफर करें वो आप डाल लें। तो इस तरह से दोनों साइड में हमने घी अप्लाई कर दी है और इसे भी हम थोड़ा थोड़ा प्रेस करके इसे टर्न कर देंगे। तो आपने अच्छे से इसे टर्न करना है ताकि जो फिलिंग है वो बाहर नहीं आए। और इसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और फ्लेम यहाँ पे आपने ध्यान रखना है कि वो बिल्कुल लो होनी चाहिए। तो चले ये भी निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया इसे कलर आ चुकी है।
तो हमारी बहुत ही मज़ेदार sandwiches यहाँ पे तैयार हो चुकी है। इस sandwiches को आप इंजॉय करें इवनिंग स्नैक के तौर पे या फिर बच्चों को आप लंच बॉक्सेस में दे दें। तो ये बहुत ही बढ़िया लगती है। जस्ट आपने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स कम कर देना है और ये बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होती है। तो आपने इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करनी है। ये sandwiches हमने बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ तैयार किया है और इनका जायका बहुत ही बेहतरीन होता है। तो रेसिपी को आपने ज़रूर से ट्राई करनी है और मुझसे अपनी फ़ीडबैक भी शेयर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।